हेलो एवरीवन, BHU में इस बार वैसे स्टूडेंट जो खासकर msc physics में एंट्रेंस एग्ज़ाम देना चाहते हैं, इस वीडियो में आपके application form, entrance exam, exam pattern, syllabus और वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा जो आजकल कुछ स्टूडेंट्स का क्वेरी आ रहा था इस वजह से। सो, इसमें अगर हम msc physics की बात करें तो जो BHU में एंट्रेंस होते हैं वो पीईटी कोर्स के अंदर आते हैं और एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें तो नॉर्मली इसके मार्च से अप्रैल के बीच में आ जाते हैं और एटलीस्ट वन मंथ का आपको फॉर्म फिल करने का टाइम मिलता है और एंट्रेंस एग्जाम उसका जस्ट वन मंथ बाद। तो आपके एंट्रेंस जो एग्ज़ाम होने वाले होंगे वो जू, जून से जुलाई के बीच में आपके हो सकते हैं। चांस ज़्यादा है इस बार लेट नहीं होगा जैसे कि लास्ट ईयर लेट हुआ था। हाँ, आपके एग्ज़ाम जो है वो एनटीए कंडक्ट कराते हैं तो आपको एनटीए के हिसाब से अपने आप को तैयार करना है। यहाँ पे ये रहा जो आपके msc physics जो हैं वो आपको इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के अंदर आते हैं और ये कोड रहा, मतलब इसका सेपरेट पेपर होता है। ये नहीं कि फिजिक्स केमिस्ट्री सब सब कंबाइन, बिल्कुल नहीं, आपका सेपरेट पेपर होता है और इसमें मैक्सिमम जो सीट्स है वो 96 सीट्स है msc physics में। ये मैंने आपको फी सॉरी कोर्स को लेकर बता दिया। इसके अलावा यहाँ पे रिजर्वेशन का भी क्राइटेरिया है, जैसे अगर बाई the way यहाँ पे आपको सिलेक्शन मिलता है तो एक रिजर्वेशन काम का वैड भी ऐड होता है। तो जो रिजर्वेशन यहाँ पे 50% एस सी स्टूडेंट्स का, 7.5% एस टी स्टूडेंट्स का और आपने twenty से twenty seven percent E W E I O B C का, ई डब्ल्यू एस भी यहाँ पे है, ten percent E W S वाले कैंडिडेट को भी यहाँ पे रिजर्वेशन मिलता है। इसके अलावा और भी है, बट ये रिजर्वेशन लिस्ट पे या स्टूडेंट्स लिस्ट पे फ़र्क नहीं पड़ डालता है। मतलब ये कि हर कैटेगरी का सीट्स फिक्स है। अगर भाई नाइन्टी एट सीट तो उसमें सीट्स फिक्स होता है कि हाँ इस कैटेगरी को इतना सीट मिलेगा ही मिलेगा। जिनका अंदर डिसेबिलिटीज हो उनको भी मिलता है, कुछ BHU पेड सीट वाले भी हैं और भी हैं, बट जो आपके लिए रिलेवेंट था वो मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा और भी कुछ हैं, बट जो आपके लिए रिलेवेंट था वो मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा स्पोर्ट्स में आपने अच्छा करा हो तो उसमें भी आपको यहाँ पे फ़ायदा मिलता है। और आप इसके बाद आते हैं हम आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे कि क्या इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है msc physics के लिए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इन्होंने ये कह रखे हैं कि MSc in physics, chemistry, zoology, botany, computer science, geography, mathematics और स्टैटिक साइकोलॉजी, होम साइंस, ये अगर ये सभी पेपर से आप किए हुए हैं तो इन सब का एक ही एलिजिबिलिटी है। यहाँ क्या कर रहा है, BSc honours slash BSc under ten plus two plus three pattern securing minimum fifty percent, आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। अब जैसे यहाँ पे देखिए MSc in botany and zoology candidate must also have a chemistry as a one subject, क्योंकि अगर वो एमएससी केमिस्ट्री के लिए देना चाहते हैं तो जूलॉजी जब वो बैचलर कर रहे थे तो एटलीस्ट उनका एक पेपर केमिस्ट्री का होना मैंडेटरी है, then वो इसमें एलिजिबल हो पाएंगे। मगर यहाँ पे अब जैसे जो जिन्होंने एमएससी मतलब आप जब बैचलर किए थे उस टाइम अगर आप फिजिक्स फिजिक्स से बैचलर किए तो आपको बहुत हेल्प मिलने वाला होगा। तो ये उनके एलिजिबल बात बाकी थोड़ा सा देख लीजिएगा। मगर ये कि इनके देखिए बड़ा सिंपल है, जो एलिजिबिलिटी होता है ना वो चेंज नहीं होता जल्दी, मतलब चाहे वो किसी भी आप कोर्स में चले जाएं एलिजिबिलिटी सबका कॉमन ही रहता है। तो ये मैंने आपको msc physics का जो है आपका एलिजिबिलिटी बता दी है। अब इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे जो एग्ज़ाम एग्ज़ाम का पैटर्न बता दिया।
यहाँ से मैं आपके सिलेबस के बारे में बताने जा रहा हूँ कि आप msc physics का अगर आप एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं तो BHU का उसका सिलेबस क्या है वो ये देख लीजिए। लिखा आ रहा है MSc physics, there shall be one paper of 120 minutes, duration carrying forty eight marks containing one twenty multiple choice question based on graduation level of concern subject. तो ये है कि आप जिस भी पेपर से ग्रेजुएशन करा है, जैसे कि बड़ा सिंपल आपने जो बैचलर्स किया है खासकर बीएससी में, और बीएससी में भी फिजिक्स में किया है, तो उससे डेफिनेटली आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसी हिसाब से आपके जो पैटर्न रहेगा उसी लेवल, जो बोलते हैं ना क्वेश्चन का लेवल बिल्कुल वैसे ही रहेगा। और इन्होंने सिंपल वहाँ मेंशन कर दिया कि आपका स्टैंडर्ड वही रहेगा। ये इन्होंने ये भी मेंशन नहीं करा कि कौन कौन से टॉपिक पूछे जाएंगे। तो ये एक थोड़ा सा है आप, मैं इसको, इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँ कि आप जो है क्वेश्चन पेपर एसेस करने की कोशिश करें अगर पॉसिबल हो सके। बट ये कि ये ओवरऑल जो आपके जो सिलेबस हैं वो आपके बैचलर्स लेवल के हैं, यानी कि आपने जो बीएससी करा है उसी के हिसाब से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सो, आने वाले जो भी अपडेट्स आते हैं उसको लेकर अपडेटेड रहना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, और साथ ही अगर किसी खास टॉपिक पर या कोई और भी क्वेरी है तो पूछ सकते हैं। Thank you.